अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, this is Faisal Aslam और इस वीडियो में हम देखेंगे कि Typing Test कैसे होता है और Proficiency Test जो है उसमें क्या कुछ आता है और आपने उसको किस तरह से प्रिपेयर करना है। प्रिपेयर तो ऑफ कोर्स इस तरह, ये ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसके लिए मैं आपको बताऊं कि आप ये वाली वेबसाइट चेक करें या वो वाली कोई वेबसाइट चेक करें। ऑफ कोर्स आपने टाइपिंग जो है वो खुद से ही सीखनी है और टाइपिंग सीखने का एक ही तरीका है और वो है प्रैक्टिस। आप कैसे प्रैक्टिस, मतलब कितनी अच्छी आपकी प्रैक्टिस है वो आपको इस टेस्ट में अच्छे मार्क्स जो है वो दिला सकती है। तो junior clerk, data entry और इस तरह के तमाम टेस्ट जो हैं वो सिमिलरली इसी तरह पे होते हैं। एक वीडियो आपने देख लेनी और उसके बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि क्या कुछ आता है Typing Test में, Proficiency Test में और किस तरीके से आपने उसको परफॉर्म करना है। So let's just begin. Domicile आपने लेके जाना है, आईडी कार्ड ओरिजिनल लेके जाना है और एडमिशन स्लिप जो आपके पास मौजूद होगी जिस पे आपका रोल नंबर वगैरह लिखा होगा वो आपने लेके जाना है। ड्यूरेशन जो होगा वो पाँच मिनट होगा और आपको 200 वर्ड्स दिए जाएंगे जो आपने पाँच मिनट में लिखने हैं, यानी कि 40 वर्ड्स पर मिनट आपकी अगर प्रोफिशिएंसी उन्होंने चेक करनी है। कुछ ये टेस्ट के अकॉर्डिंग वेरी करती है, कुछ 35 वर्ड्स पर मिनट रिक्वायर करते हैं, कुछ 40 वर्ड्स पर मिनट रिक्वायर करते हैं, कुछ 30 वर्ड्स पर मिनट रिक्वायर करते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग फिर आपने अपने आप को एडजस्ट करना है कि उतने ही वर्ड्स आपको दिए जाएंगे, टाइम आपका वहीं पाँच मिनट रहेगा। ये सॉफ्टवेयर है जो कि आमतौर पर जो Typing Test दे रहा है, मोस्टली लोग जो Typing Test देते हैं उनको टाइपिंग मास्टर ऑफ कोर्स इसका पता होता है। ये स्क्रीन उनके लिए एक पहचानने वाली होती है, उनको पता होता है ये स्क्रीन किस सॉफ्टवेयर की है, तो उस टेस्ट टाइपिंग मास्टर जो सॉफ्टवेयर है उस पर आप अपनी प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं। इसी पे ही आपका टेस्ट जो है वो लिया जाएगा। इस तरह की क्वालिफिकेशन होती है, ऑफ कोर्स आपको पता ही होगा, our speed of 30 words per minute in typing on computer. तो ये 30 वर्ड्स, 35 वर्ड्स, 40 वर्ड्स, वो रिक्वायरमेंट जो है वो मुख्तलिफ क्वालिफिकेशंस के लिए, मुख्तलिफ पोस्ट्स के लिए वेरी करती है, तो आपको अपने तौर पर उसके लिए प्रिपेयर करना है। ये वो कीबोर्ड होता है जो कि आपको मुख्तलिफ जगहों से मिल जाएगा, किसी न किसी शॉप से, कंप्यूटर शॉप से, और इसी पे आपने प्रैक्टिस करनी है। आपने लैपटॉप पे प्रैक्टिस नहीं करनी, आपने सॉफ्ट कीबोर्ड पे प्रैक्टिस नहीं करनी। इसके जो बटन होते हैं वो थोड़े उभरे हुए होते हैं, बाहर की तरफ होते हैं। नॉर्मल जो कीबोर्ड कुछ होते हैं जिनके बटन बिल्कुल अंदर की तरफ दबे हुए होते हैं, तो उन पे उंगलियां जो हैं वो इजीली मूव कर सकती हैं। इस पे भी एक दफ़ा जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है तो इस पे भी आपकी उंगलियां वैसे ही इजीली मूव करेंगी। लेकिन जिनकी प्रैक्टिस लैपटॉप पे होती है, उन कीबोर्ड्स पे होती है जिनके बटन जो है वो अंदर की तरफ दबे होते हैं, उनको फर्स्ट टाइम जाकर इस कीबोर्ड पे टाइप करना मुश्किल लगता है। तो इसलिए ये कीबोर्ड आपने ख़रीदना है सेम एज इट इज़ इसी तरह का, और इसी कीबोर्ड पे आपने प्रैक्टिस करनी है। आपने किसी और कीबोर्ड पे प्रैक्टिस की होगी, आपके सामने एक डिफरेंट कीबोर्ड, एक डिफरेंट अलाइनमेंट आएगी, एक डिफरेंट जो ये कीज़ का पैटर्न आएगा, तो फिर आप उस पर कंफ्यूज हो जाएंगे या आपकी वो जो प्रोफिशिएंसी है वो नहीं रहेगी। अगर आप घर से 50 वर्ड्स पर मिनट प्रिपेयर करके जाएंगे तो वहाँ पे आपकी 40 वर्ड्स पर मिनट स्पीड जो है वो निकल सकेगी। बिकॉज एक तो कन्फ्यूजन होती है, टेस्ट का बर्डन होता है, टेस्ट का स्ट्रेस होता है, साइकोलॉजिकली बंदा थोड़ा सा out of his own sphere होता है, तो इसलिए आपकी जो इस पे अगर ग्रिप बेहतर होगी तो आप वहाँ पर भी बेटर परफॉर्म कर सकेंगे। आपने अपने आप को कूल रख के, रिलैक्स रख के टाइपिंग करनी है तो आप इजीली रिक्वायर्ड टाइपिंग स्पीड जो है वो अचीव कर सकते हैं। ये एक पैराग्राफ सैंपल है, आप इसको इसी तरह से मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से कॉपी पेस्ट करके आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये एक मुश्किल पैराग्राफ है, मैं ये नहीं कहता कि एज इट इज़ इसी तरह का पैराग्राफ होता है, लेकिन आपको एटलीस्ट इसके लिए प्रैक्टिस करनी चाहिए। अगर आप इसके लिए प्रैक्टिस करेंगे और आपको एक आसान पैराग्राफ आएगा तो आपके लिए वो एक हलवा होगा। लेकिन अगर आप आसान मुख्तलिफ जो चैनल्स हैं उन पे बिल्कुल आसान से पैराग्राफ दिए हुए हैं, बच्चों वाले पैराग्राफ दिए हुए हैं, अगर आपने उन पर प्रैक्टिस की और आपको इस तरह का पैराग्राफ आ गया तो फिर आपके लिए वो मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए आप प्रैक्टिस मुश्किल की करें, आसान आ गया तो आपके लिए तो वो इशू ही कोई नहीं होगा। आपने मुश्किल की प्रैक्टिस की हुई है, आसान आप इजीली उसको टाइप कर सकेंगे। तो इसलिए इस पैराग्राफ को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से कॉपी पेस्ट करके आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये थोड़ा मुश्किल है। एट और हैश और हैशटैग इस तरह के नॉर्मली यूजुअली नहीं आते, तो लेकिन आपको फिर भी उसके लिए प्रिपेयर होना चाहिए कि अगर एक आधा वर्ड इस तरह का आ जाए स्पेशल करैक्टर्स में से तो वो भी आप आसानी से लिख सकें। उसके बाद आता है Proficiency Test. Typing Test के फ़ौरन बाद ही प्रोफिशिएंसी, Proficiency Test भी होता है। इसके लिए आपके पास 45 मिनट्स होते हैं और 30 मार्क्स होते हैं। 10 मार्क्स वर्ड के होते हैं, एम एस वर्ड के, 10 मार्क्स जो हैं वो पावर पॉइंट के होते हैं और 10 मार्क्स एक्सेल के होते हैं। सबसे पहले जो इंस्ट्रक्शंस लिखी होती हैं पेपर के ऊपर वो ये हैं कि आपने एक फोल्डर क्रिएट करना है डेस्कटॉप के ऊपर और 3 फाइल्स बनानी है, न्यू फाइल्स, वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट की। अपने वर्ड को आपने अपने जो काम है उसको आपने रेगुलरली सेव करना है। अगर बिजली जाने की सूरत में अगर आपका जो काम है वो लूज हो जाता है, ख़राब हो जाता है, तो वो सोलली आपकी अपनी जिम्मेदारी होगी। जब आपने कंप्लीट कर लिया है कोई टास्क, यानी कि वर्ड पे जो कुछ आपको कहा गया है कि आपने ये बनाना है वो आपने बना लिया है, तो उसके बाद आपने उसका प्रिंट लेना है और साइन करके नीचे जमा करवा देना है। इसके अलावा कैलकुलेटर की आपको इजाज़त नहीं होगी।
ये वो पेपर है originally Punjab public service commission की जानिब से MS Office Proficiency Test 22 फरवरी 2020 को ये टेस्ट हुआ है junior clerk का Services and General Administration Department में। ये वही इंस्ट्रक्शन नीचे लिखी हुई जो मैंने आपको ऊपर बता दी हैं। नेक्स्ट अब हम देखते हैं एम एस वर्ड। तो इसमें इसने क्या कुछ दिया हुआ है, आपने ये नीचे दो पैसेज लिखा हुआ है, इसको लिखना है और टाइप करना है, तो इसके टाइप करने का आपको एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपने इस पैराग्राफ के अंदर जहाँ पर भी कंप्यूटर लिखा हुआ है उसको रिप्लेस ऑल फंक्शन को यूज़ करते हुए कंप्यूटर को कैपिटल लेटर्स कर देना है, सारे का सारा पूरा कंप्यूटर जो है उसको आपने कैपिटल कर देना है। इसके आपको एक मार्क मिलेगा। उसके बाद आपने कॉपी करना है और इस पूरे पैराग्राफ को जो आपने प्रीवियसली टाइप किया उसको कॉपी करना है और तीन कॉलम्स के अंदर पेस्ट करना है और बीच में दो लाइंस आनी चाहिए, यानी कि तीनों कॉलम्स के बीच में लाइन होनी चाहिए। इसके आपको मिलेंगे दो marks. Change the layout of the page to landscape and change all margins to two centimetre. Page margins आपने चेंज करने हैं और लेआउट आपने चेंज करके लैंडस्केप रखना है, पहले से अगर चेंज नहीं है। ऑफ कोर्स फिर वहाँ पे आपको जो दिया होगा वो पोर्ट्रेट में होगा, आपने उसको लैंडस्केप में चेंज करना है और इसके भी आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे जब आप मार्जिन्स टू सेंटीमीटर कर देंगे। उसके बाद आपने एक पेज बॉर्डर बनाना है, एक मार्क इसका होगा। उसके बाद आपने ड्रॉप कैप्स लगाने हैं, जो फर्स्ट जो लेटर होता है वो बड़ा सा नज़र आता है तो उसको ड्रॉप कैप कहते हैं। ऑब्वियसली आप अगर Typing Test देने जा रहे हैं तो आपको डेफिनेटली इस चीज़ का पता होना चाहिए। एक मार्क आपको इसका मिलेगा। उसके बाद आपने टाइटल पेज बनाना है डॉक्यूमेंट का, जो ऊपर लिखा हुआ है Central Processing Unit and Software Compatibility, इसका आपने टाइटल बना देना है फर्स्ट पेज, तो उसका एक आपको एक मार्क मिलेगा। Central Processing Unit and Software Compatibility के नीचे आपने हाइपरलिंक लगाना है W W W dot Google dot com, जब उस पर क्लिक किया जाए तो गूगल का पेज जो है वो ओपन हो जाए। तो ये आपका एम एस वर्ड का पेपर होगा, दस मार्क्स आपको इसके मिल जाएंगे। तो आपको आइडिया हो गया कि इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो Proficiency Test में पूछे जाते हैं। ये वही चीज़ है जो मैंने ऊपर बता दी है, उसको मैंने क्लियरली लिख दिया ताकि आपको समझ आ जाए। उसके बाद एक्सेल का है, आपने फॉलोइंग शीट बनाना है एम एस एक्सेल के अंदर स्टूडेंट्स मार्क्स शीट, और इसको बनाने के बाद आपने टोटल मार्क्स करने हैं physics, maths and computer subject के ऑब्टेन्ड मार्क्स के सेक्शन में, यानी कि आपने एक फार्मूला लगाना है जो कि फिजिक्स, मैथ्स और कंप्यूटर के जो मार्क्स हैं उनको ऐड करके ऑब्टेन्ड मार्क्स वाले खाने में जमा कर दें। उसके बाद आपने कैलकुलेट करनी है परसेंटेज, वो भी एक फार्मूले के अकॉर्डिंग, तो वो परसेंटेज है वो ऑटोमेटिकली तीनों जो चारों स्टूडेंट्स हैं उनकी सामने आनी चाहिए। उसके बाद आपने इफ फंक्शन यूज़ करना है कि अगर उनके मार्क्स जो हैं 33 से कम हैं तो वहाँ पे वो फेल लिखें, लास्ट वाला जो कॉलम है, और अगर 33 से ज़्यादा है तो फिर वो पास लिखे। तो ये आपको पता होगा कैसे करना है, वो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है।
उसके बाद आता है पावर पॉइंट का एक पेपर जिसमें आपने create a presentation that consist of two slides, apply any animation on both slides, एक नंबर मिलेगा। Use different layout and theme for each slide, दो मार्क्स। उसके बाद नेक्स्ट जो स्लाइड वन है उसका आपने टाइटल रखना है द सीजन्स और सब टाइटल रखना है बाय योर नेम, आपने अपना नाम लिखना है कि इस बंदे ने ये बनाया है। टाइटल का फॉन्ट साइज आपने 65 रखना है। स्लाइड टू पे आपने फॉन्ट साइज जो है वो 50 के साथ एक टाइटल बनाना है स्प्रिंग, नीचे आपने लिखना है March twenty is the first day of spring, spring last from March to June. इस तरह का आपका पेपर होगा। आपको एक आइडिया देने के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि आपका इस तरह का पेपर होगा। उसके बाद आपका चौथा पेपर जो, जो चौथा क्वेश्चन होगा पावर पॉइंट में, आपने apply different layout style for each slide, हर स्लाइड के लिए डिफरेंट लेआउट स्टाइल रखना है। उसके बाद डिफरेंट स्लाइड डिजाइन और ईच स्लाइड, ये आपने दोनों स्लाइड्स पे डिफरेंट डिफरेंट लगाने हैं, एक एक मार्क आपको मिल गया। Add actions button to advance the slide backward and forward, आपने एक्शन लगाना है बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड करने के लिए, उसके आप मैक्रो यूज कर लें या एक्शन यूज कर लें, वो आपकी अपनी मर्जी है। Apply animations and transitions on slides, दोनों स्लाइड्स के ऊपर आपने ट्रांजिशंस लगानी है एंड एनिमेशंस लगानी है, एक मार्क आपको इसका मिल जाएगा। एक और पेपर जो पावर पॉइंट का है वो कुछ इस तरह का हो सकता है मुमकिन तौर पर। Create a presentation consisting of two slides, first slide के ऊपर आपने ये फ्लो डायग्राम बनानी जो उसने सामने बनाई है, और सेकंड स्लाइड के ऊपर आपने जो वैल्यूज सामने उसने दी हुई हैं, पेंसिल की क्वांटिटी, नोटबुक्स की क्वांटिटी, फाइल कवर्स की क्वांटिटी और पेपर रिम की क्वांटिटी जो है, इनकी आपने पाई चार्ट बनाना है जो कि इन चीज़ों के नाम और इनकी क्वांटिटी को जाहिर करेगा। तो ये वो सारा कुछ होता है जो कि आपके Proficiency Test में और Typing Test में ये चीज़ें आती हैं। इन सारे क्वेश्चंस का आपको पता है, मुझे आंसर्स बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एक बंदा जो वहाँ पे टाइपिंग करने गया हुआ है डेफिनेटली उनको इन, उसको इन सारी चीज़ों का ऑलरेडी पता है, तो मैंने वो उन चीज़ों में टाइम ज़ाया नहीं किया, आपको सिर्फ बताया है, आपको सिर्फ एक आइडिया दिया है कि इस तरह का पेपर आता है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन जो है वो जिस तरह से भी करनी है वो आपको आइडिया है। That was all for this video. Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।